जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, साल 2024 का पहला चंद्र ग्रहण बहुत ही जल्द लगने वाला है। फाल्गुन मास की पूर्णिमा के दिन ये ग्रहण लगेगा। 25 march 2024 दिन सोमवार को साल का पहला चंद्र ग्रहण लगेगा। ऐसे में इस चंद्र ग्रहण से जुड़ी कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, जैसे कि 25 march का चंद्र ग्रहण कितने बजे लगेगा, ग्रहण कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा, ग्रहण के Sutak काल का समय क्या रहेगा और इसका Sutak काल भारत में माना जाएगा या नहीं, क्या ये ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं और भारत के अलावा और किन-किन देशों में ये चंद्र ग्रहण देखा जा सकेगा। साथ ही ये भी बताएंगे कि इस चंद्र ग्रहण के समय आपको नियमों का पालन करने की आवश्यकता होगी या नहीं और गर्भवती को कौन-कौन सी सावधानियां जरूर रखनी चाहिए, इसके बारे में भी जानकारी दूंगी, इसलिए लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहें। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, 25 march को फाल्गुन पूर्णिमा के दिन साल का पहला चंद्र ग्रहण लगेगा और इसी दिन होली का पर्व भी मनाया जाएगा। दोस्तों, ये चंद्र ग्रहण बेहद ही खास होने वाला है। इसका प्रभाव राशियों पर भी पड़ेगा। ज्योतिष के अनुसार चंद्र ग्रहण को अशुभ घटना माना जाता है। इस दौरान कई कार्यों को करना वर्जित बताया गया है। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के समय चंद्रमा पीड़ित अवस्था में होते हैं और अशुभ फल देने लगते हैं, जिस वजह से इसका असर हर मानव जीवन पर पड़ता है। दोस्तों, बात करें 25 march को लगने वाले चंद्र ग्रहण के समय की, तो ये चंद्र ग्रहण भारतीय समय के अनुसार 25 march की सुबह दस बजकर तेईस मिनट पर शुरू हो जाएगा और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति 25 march की दोपहर तीन बजकर दो मिनट पर होगी। कुल मिलाकर इस ग्रहण की अवधि चार घंटा उनतालीस मिनट की रहेगी। मान्यता है कि चंद्र ग्रहण जिस स्थान पर दिखाई देता है वहां पर Sutak काल लग जाता है। Sutak काल अशुभ समय होता है, जिस समय कुछ विशेष बातों का ध्यान रखा जाता है, जिससे जातक पर ग्रहण का बुरा प्रभाव न पड़े। आपको बता दें कि 25 मई का लगने वाला चंद्र ग्रहण एक उपछाया चंद्र ग्रहण है। उपछाया चंद्र ग्रहण में चंद्रमा पृथ्वी की पेनुम्ब्रा से होकर गुजरता है।
इस ग्रहण में चंद्रमा के आकार में कोई भी अंतर नहीं आता है। इस ग्रहण में चंद्रमा का रंग काला भी नहीं पड़ता है। इस दौरान चंद्रमा सिर्फ थोड़ा सा मटमैला या धुंधला सा नजर आता है। और अब जानते हैं कि ये ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा। दोस्तों, 25 march का लगने वाला chandra grahan जापान, रूस, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, उत्तरी दक्षिणी America, Switzerland, Holland, Belgium, Norway, France, Germany, Ireland, England, Spain, पुर्तगाल, इटली, अंटार्कटिका और आर्कटिक में दिखाई देगा। हालांकि 25 march का लगने वाला चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, क्योंकि जिस समय ये ग्रहण लगेगा उस समय भारत में दिन निकला होगा, जिस वजह से ये भारत के किसी भी शहर से विजिबल नहीं रहेगा। और अब बात करते हैं इसके Sutak काल की। तो ये ग्रहण भारत में नहीं दिखाई दे रहा है, जिस वजह से इसका Sutak काल भी भारत में माना नहीं जाएगा। इस ग्रहण का धार्मिक दृष्टि से कोई भी महत्व नहीं रहेगा। लेकिन जिन देशों में ये ग्रहण दिखाई दे रहा है तो उनके लिए बता दूं कि चंद्र ग्रहण का Sutak काल ग्रहण शुरू होने के 9 घंटे पहले लग जाता है, जो कि चंद्र ग्रहण के साथ ही समाप्त होता है। चलिए अब जानते हैं कि चंद्र ग्रहण के दौरान किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कौन-कौन सी सावधानी रखनी चाहिए। तो दोस्तों, ग्रहण के दौरान हमें कभी भी घर के बाहर नहीं निकलना चाहिए। ग्रहण के दौरान निकलने वाली हानिकारक किरणें नुकसान पहुंचा सकती हैं और ग्रहण को खुली आंखों से देखना भी नहीं चाहिए। ग्रहण के समय किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए और ना ही ग्रहण के समय पैसों का लेन देन करना चाहिए। इसके अलावा ग्रहण के समय भोजन बनाना और भोजन खाना भी नहीं चाहिए। इस समय पानी भी नहीं पीना चाहिए। हालांकि ये नियम बच्चे, बूढ़े और रोगी पर लागू नहीं होता है। दोस्तों, ग्रहण के समय मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए, जुआ भी नहीं खेलना चाहिए। ग्रहण के समय बाल खींचना, तेल मालिश करना, ब्रश करना, इन सभी कार्यों की मनाही होती है। ग्रहण के समय कपड़े धोना, बर्तन धोना, कपड़े निचोड़ना आदि जैसे कार्य भी वर्जित होते हैं। दोस्तों, ग्रहण के समय घर की साफ सफाई भी नहीं करनी चाहिए। ग्रहण के समय कोई भी शुभ या नया कार्य भी नहीं करना चाहिए। ग्रहण के समय कभी भी नया वाहन, नई प्रॉपर्टी या कोई नया बिजनेस शुरू ना करें। चलिए अब बात करते हैं गर्भवती महिलाओं के बारे में कि चंद्र ग्रहण के समय उन्हें कौन-कौन से काम नहीं करने चाहिए। दोस्तों, गर्भवती को जिस बात का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है वह है कि ग्रहण के समय गर्भवती को कोई भी नुकीली या धारदार चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है। उन्हें इस समय चाकू, कैंची, सुई, नेल कटर, पेन, पेंसिल का इस्तेमाल नहीं करना है। इस समय सब्जी या फल भी नहीं काटनी है। सिलाई, बुनाई, कढ़ाई भी नहीं करनी है। ऐसा करने से आपके होने वाले शिशु को नुकसान पहुंच सकता है।
दोस्तों, गर्भवती को ग्रहण के समय सोना भी नहीं चाहिए। इस समय सजना संवरना नहीं चाहिए। इस समय किसी भी तरह की एक्सरसाइज या योगा आदि भी नहीं करना चाहिए। इसके अलावा ग्रहण के समय सिर में तेल नहीं लगाना चाहिए। गर्भवती महिला को ग्रहण के समय भगवान का ध्यान या मंत्रों का जाप करना चाहिए। आप ग्रहण के दौरान संतान गोपाल मंत्र का जाप कर सकती हैं या फिर किसी धार्मिक पुस्तक जैसे रामायण, गीता, सुंदरकांड या दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। चलिए अब जानते हैं कि ग्रहण के कुप्रभाव से बचने के लिए गर्भवती महिला को कौन से उपाय कर लेने चाहिए। दोस्तों, chandra grahan के बुरे प्रभाव से बचने के लिए गर्भवती महिला को अपने गले में एक तुलसी की माला पहन लेनी चाहिए। आप ग्रहण लगने से पहले ही तुलसी की माला अपने गले में पहन लें। फिर जब ग्रहण समाप्त हो जाए तो आप इस तुलसी की माला को किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। दोस्तों, ग्रहण लगने से पहले गर्भवती अपने पूरे पेट पर गेरू या लाल चंदन का लेप लगा ले। इससे ग्रहण का दुष्प्रभाव आपके या आपके होने वाले शिशु पर नहीं पड़ता है। साथ ही ग्रहण के समय अपने पास एक नारियल भी जरूर रखें। इससे वातावरण से निकलने वाली हानिकारक किरणों का असर आप पर या आपके होने वाले शिशु पर नहीं पड़ता है। दोस्तों, जब ग्रहण समाप्त हो जाए तो गर्भवती महिला को गंगा जल डालकर स्नान अवश्य करना चाहिए। और दोस्तों, स्नान करने के बाद अपनी यथाशक्ति के अनुसार कुछ न कुछ दान भी अवश्य करना चाहिए। इससे आपको लाभ मिलता है। चलिए अब जानते हैं कि इस ग्रहण के दौरान भारत में रहने वाले लोगों को क्या नियमों का पालन करने की आवश्यकता होगी या नहीं। तो दोस्तों, 25 मार्च का लगने वाला chandra grahan भारत में दिखाई नहीं दे रहा है, जिस वजह से इस ग्रहण से जुड़े Sutak व ग्रहण के नियमों का पालन करना मैंडेटरी नहीं होगा। ये टोटली आपकी इच्छा के ऊपर है कि आप ग्रहण के नियमों का पालन करेंगे या नहीं, क्योंकि बहुत से लोग हर तरह के ग्रहण में नियमों का पालन करते हैं, खासकर जिनके घर में गर्भवती महिलाएं होती हैं। तो आप चाहें तो ग्रहण के नियमों का पालन कर सकती हैं या नहीं, ये टोटली आपके ऊपर है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।